माँ और बीमा कहते हैं बच्चे के लिए माँ से बढ़कर सुरक्षा कवच कोई नहीं होता। बिल्कुल सच है। मैं Devanand Samaddar, author wealth and life coach, मैं इसको आप डिस्क्राइब करता हूँ। जब मैं छोटा बच्चा था तो अक्सर चलते वक्त या खेलते वक्त गिर जाता था। माँ आकर मुझे उठाती थी, बोलती बेटा चिंता मत करो, आप खेलो, मैं हूँ आपके साथ। मुझे तब यह समझ में नहीं आया कि सुरक्षा क्या होता है। जब मैं बड़ा हुआ तब समझ में आया कि यह सुरक्षा क्या होता है, परिवार के लिए सुरक्षा क्या होता है। सुरक्षा दो प्रकार के होते हैं, एक होता है मानसिक सुरक्षा और दूसरा होता है वित्तीय सुरक्षा। मानसिक सुरक्षा तो मुझे अपने माँ से मिल ही रहा था, लेकिन मुझे अपने परिवार को एक वित्तीय सुरक्षा भी देना था। माँ बचपन से लेकर बड़ा होने तक हमेशा साथ में रहती है। एक सुरक्षा का भावना हमारे मन में हमेशा बना रहता है। हर वक्त यही एहसास दिलाती रहती है कि बेटा तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। ठीक उसी प्रकार जब आप कमाने लगते हैं तो आपको एक बीमा रूपी माँ आपके परिवार को सुरक्षा देती है। माँ और बीमा दोनों में इतना ही फ़र्क है, माँ एक इमोशनल वैल्यू पैदा करता है और बीमा एक इकोनॉमिकल वैल्यू। इमोशनल वैल्यू को आप माप नहीं सकते, वह अनमोल होता है, लेकिन इकोनॉमिकल वैल्यू को आप माप सकते हो। आप आज ही अपने परिवार को एक प्रॉपर सुरक्षा दे बीमा के रूप में, जो आपके परिवार को माँ का साया दे सके। अगर आपको इकोनॉमिकल लाइफ वैल्यू के बारे में जानकारी की आवश्यकता है तो आप मुझे कभी भी कॉल कर सकते हैं, मेरे ऑफिस में आके मुझसे मिल सकते हैं। मैं आपको कुछ आइडिया दूंगा जिससे आप अपना वैल्यू माप सकते हो, उस हिसाब से आप अपने लिए बीमा ले सकते हो जो आपके परिवार के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।